तो मतबो ऐसे बोलते थे कि तू ये जुनियर या लूपलाइट बन के कुछ नहीं कर सकता तू डांस वांस मत कराथा मेरा यूट्यूब चैनल देखने वाले सबी दोस्तों को विश्वजी सोनी का प्यार बरा, मस्ती बरा, प्रेम बरा, नमशकार वभी प्रेम से हाँ, तो दोस्तों, आज मैं आपको जिन से मिलाने जा रहा हूँ, ये है दीपक उत्वल, अब आप सोचते होंगे ये कौन है, क्या करते हैं, क्या नहीं करते हैं, तो मैं बताओं, ये है गोविंदा, यानि के विरार के भी नहीं, सांताक बुरूस के भी नहीं, ये संतरा का जूस निकालने वाले गोविंदा, मतलब इन्हों ने इतना गोविंदा जी को फॉडो किया है, इतना डांस किया है, कि पूरा जूस निकाल दिया है, और इनका नाम है धीपक उत्वल और लुकलाइक गोविंदा, काफी लोग बोलते हैं, डुब्लिकेट नहीं होते हम इन्हों ने इतनी मेहनत की है, इतने शिदत से आगे आये हैं, और आज इन्हों ने बहुत अच्छा मकाम बनाया है, गोविंदा जी के नाम से, देखिए नकल करने में भी अकल की जुरूत होती है, कुछ लोग बोलते हैं कि यारे यारे तो नकल करता है, अरे भहिया आपको अंदर लाके सामने पेश करना, तो आएए कुछ बाते करते हैं, हमारे जुनियर गोविंदा जी से, नमस्कार दोस्तों, नमस्कार प्रेम जी, और मैं बहुत शुकर गुजारू कि आज हमारे प्रेम जी ने बुलाया मुझे इंट्रिवू के लिए, और दोस्तों, आप लो इंडस्ट्री का जो कैरियर है, कैसे शुरू हुआ है, और मैं पुल से स्ट्रगल से गुजरा हूँ, पुल से हालाज से मैं यहां तक पहुचा हूँ, तो आप सभी को मैं बताना चाहूँगा, सबसे पहले आपको कम लगा, कि आप गोविंदा जी जैसे लगते हैं, सबसे पहले तो मैंने गोविंदा जी की घुदगर्ष फ्रिम थी, वो मैंने देखी दी, तो आपके आजाने से बहुत फेमोस वह तो उस्टाइम, बहुत रिक्षे में, टैक्सियों में, हर जगे पे, मतलब घर-घर में आपके आजाने से ओ सौंग जो है, बहुत सुनने में आता तो लोग बोबते थे, आर आप गोविंदा जिएसे दिखते हो, तो उस्टंग मुझे लगतानी था किया में लगता हूं करके तो उसके बाद में कहीं भी जाता तो, मेरी स्माइलर और स्लाइल को देखे बोबते थे, आर ओ गोविंदा की तरह लगता है, तो जैसे कि आप कर लेता था तो फिर उसके बाद में कभी-कभी ओगाना भी आ जाता था खुद गर्स का तो मैं कुछ ऐसे ही डांस के स्टाइप मारता था और लोग भूत खुश हो जाते थे तो बस उसके बाद में मुझे लगता नहीं था कि मैं प्रोपेश्चनल या लोक लाइक अपनी में जॉब करूँ और अपने परिवार को समा लूँ किके मेरे पपा भी एक आर्टिस्ट है थे अभी इस दुनिया में नहीं है वो तो भी कीबोर्ड बजाते थे तो उनको इतनी सक्सेस नहीं मिली थे तो वो ऐसे बोलते थे कि तू ये जूनियर या लूक लाइक ब हुआ था। कई कमपनी तो उनके लेकिन महार से में निकाल दिया क्यों बाल मेरे बड़ए थे तो कुछ कमपनी में ठोड़ दियों उनको लेकिन मैं आर्टिस्ट उनको अखिर बनी गया तो बहुत भीने सफर किया जैसे कि ऑ छोटे-छोटे स्टेचों पर डान्सकरना तो म मुझे याद है है हम लोग चत्र थे मेले में दो रुपय में तिंग गाले मांट मेरी में में उसके बाद में कुछ हम लोग ने गूगी बूगी भी साथ में किया बुगियूगी से हमें प्लैटफॉर्म मिला और हम लोग दुनिया के सामने आये तो जावेद भाई का हमें शुकर गुजार करना चाहिए रभी बैल जी नावेज जी इन्होंने हमें अच्छा बुगियूगी में मौका दिया ब्रेक जी जी नावी सर जावी सर और सारे लुक लाइब भाई सब अच्छा काम कर रहे हैं और आज सभी का एक अच्छा प्लैटफॉर्म है और अच्छी जगे पे हैं वैसे बताओ आपने आउट आप कंट्री में जादा किया ना बाद में आजी उसके बाद में मैं जादा करके दुबई रहा करीबन मैं 99 में गया हूं औ ही इंड में मतलब जैसे कि धी मेने थूर होता था और कभी दो मेने का भी कभी चे मेने का तो मैंने काफिय मारत करीबने का ब्रावी तटेवीज साल मैं काम किया और काफिय के जितने कि लोग हैं वहां पर सबीजिते मुझे एकione किया और वहां पर इसे मुझे आने नहीं दिया कि भई आप ही आओ आप ही आओ करके और आज भी मांग है कि आप आज आई आए करके शो के लिए मैं था तीन मेन आफ के सांगे सब्सक्राइब करेंगे साथ में काफी साथ में परफॉर्म किया और खुब मस्ती और खुब दमाल भी किया और कभी-कभी यादे आती तो इसा लगता है यार कितने दिन हो गए हमारी फर्ष्ट मुलाकात हुई थी या वन नाइन नाइटी-फोर में महीम में आप रहते देख महीम चर्च के पीछे जो चौल है मैं महीम में रहता था डेपो के बाजू में मोरी रोर जिसको बोलते हैं महां से मेरा काफी एमन जी भी रहते थे वहां पर जो आप इस दुनिया में नहीं है एमन कुमार उनोंने मिलाया था तो एमन कुमार जी जो है आज इस दुनिया में नहीं पैवि प्रेम जी चाहते हैं कि JOHN जेंगा भी काम दिया तोमें तोसी इन्पटी के तो यहां तक मैं पहुंचा हूँ और मेरी फिलिम भी आई थी छोटे नवा बड़े नवाब जो कि बड़े मिया छोटे मिया के मुकाबरे थी लेकिन हमारी छोटे बजट की थी लेकिन उचल गई उनाम से वह बहुत अच्छे चली दी बड़े नवाब चोटे नवाब और अच्छे से मुझे मिले और बहुत प्यार मिला उनसे और भावी जी ने तो ऐसा कहा था कि भई साप के कारबन कॉपी हैं अब तो से बड़ी बात तो कोई होई नहीं से तो इतना आपको प्यार करते शायद याद है हम लोग ने फिल्म कर रहे थे चलो इश्क लड़ाए प् प्रेंड जी ने चलो इश्क लड़ाए में गोविंदर जी के साथ में कुछ कॉमेडी सीन थे उन्होंने किया था श्याद उनका रूल काटा गया है उसमें लेकिन गोविंदर जी से मिलाने वाले प्रेंड जी थे कि भाई आजाओ यार तुमारा गोविंदर जी यहां पे तो मैं तुर्द वहां पर पहुंचा था जी फर्स्ट मिला चाहती है कमलस्तान में कमलस्तान में काफी लुक लाइब तो उसमें हम लोग मिल जाए गोविंदर सर्था तो उस टाइब भी बहुत मुझे लाइक किया उन्होंने सपोर्ट किया कि उस टाइम में थोड़ा है थ जोशिश करता हो कि भी उनकी तरह कुछ एक हंड्रेट परसंट नहीं एक पांच परसंट तो मैं दीखूं क्या हैल्थ में कपड़ों से या स्टाइल से यह पांच परसंट नहीं आप 95% 99% लगते हो आज गोविंदा जी का लुक लाइक बनके आपने इतना अच्छा मकाम ब और पाइचान कॉन नवीन ब्रागार कॉमेडियन, कॉमेडियन वी मेरे अच्छे दोस्ते हैं, जोग काफी शोश कते हमें एक बार दुगई आय थे, भू करने है मैं सल्मान खान जी और नवीन ब्रागार कॉमेडि़ने नौएरन ने जी का, कि आप हायात में चलोगे है उनके सामने बढ़ेंगे तो प्राइविट प्राइविट उनकी खराब होगी हमारी भी खराब कि एम कुछ गोल भी नहीं पाईगे तो वालत मेरे दोस्त है जुनियर कोविंदा अपने उसको मिल जाएंग और अपन मस्ती करेंगे तो न कि मर्जी है अपकी मर्जी मेरा हम कि यह देखके जो कि वह इसको भी देखो पहचाल कॉन और वह हुई गाना चल रहा था पहचाल कॉन और सच मुझे कुछ सेगेंड के लिए तो ऐसा लगा कि मैं मुंभाई में हुई यह दुबाई में तो मैं इनको देखके बहुत शौक हो गया क्योंकि उस टाइम यह नमीन जो जी है कॉमेडी सरकस के लाप्र चैलेंज के और हमारे अच्छे दोस्त हैं और इनके खास दोस्त हैं तो यह मुझसे मिलने के लिए आया थे कि यह दोनु भी जो है सलमान खान जी याने की हमारे सूपर स्टार उनके शो में आए हुए थे तो हयाद होटल में रुके वे लोग लेकिन मुझसे मिलने के लिए तो इतनम से मैं देखे चौक गया इनको कि भी यार मुझसे मिलने आ गया है तो हम लोग ने वहापे भी बहुत इंजोए किया बहुत इतनम धवाल किया हुए और हम लोग ने स्टार्ट में आज जो रियरिटी शो आ रहे है हमारी सरने के बार नियुक शरा समयारा ये यार फिल्म दिवाने औरuggling इतना मीडिया का ये नहिए नहीं था यूट्यूब कर रहे हैं जुह हम इतने famous नहीं हो पहुए लेकिन हम पिर भी आज लोग हमें जानते हैं हमारे यार, दोस्त, सब जानते हैं, जानता हमें जानते हैं। लेकिन उसके बाद reality show से हम जो पी serial कर रहे हैं, movies कर रहे हैं, यह जो अभी के लोग जो रियालिटी शो कर रहे हैं मैं तो चाहता हूँ उपर वाले से के ये भी आगे चल के सिरियल्स फिल्में करें और एक्टर बन जाएं क्योंकि काफी रियालिटी शो आज़कर चल रहे हैं लेकिन उसका आगे भी फाइदा होना चाहिए चाहर एपिसोड में दिखे रियालिटी शो किये फिर आउट हो गए फिर उसके बाद पता नहीं लेकिन आज उपर वाले की महरबानी है कि जितने भी लोकल आई गए जैसे मैं कर रहा हूँ भावी जी घर पर है । और इतना देश विदेशों में शोज किये नजाने कितने पासपोर्ट खतम कर दिये पांच पासपोर्ट हो गए चार मेरे हो गए फवैंख्रा लोग एक थपशी को नहीं मिलता और जिसको नहीं मिलता और जैसेथा नहीं करकूत апरेंप्र तो यह पर बड़ी सकसियत है गोविंदा जी उनका चैरा आपको मिला इतनी बड़ी सकसियत है प्रेम चुबडा जी उनका चैरा मुझे मिला तो इक और गिप्ट है लेकिन गॉड्ड ने चाहा है एक बात बता दूमें प्रेम जी ने जो स्टगल किया आज बाबी जी में नमबर बन अगर रोड पर खड़े भी हो जाए तो उन से फोटो निकालने आ जाते हैं संपी लेने आ जाते हैं बहुत फेमस हैं और एक बात बता हूँ हम दोने दुसरे का इंटर्यू ले रहे हैं कोई स्क्रिप्टेट नहीं है यह हम जो बात कर रहे हैं रियल कर रहे हैं दिल खोल के आ खाना खाए भी हो जाता था जैसे वड़ा खा लिया तो शांकों में क्या खाऊंगा और बहुत जोपडपटी में रहा हूं मैं और बहुत इस्टागल करके हां तक मैं पहुंचा हूं हमारे में कोई असा है कि कुछ बड़ापन कर रहे हैं नहीं नहीं बहुत छोटे से कि अगर गोविंदा का ही लुक लाइक चाहिए तो गोविंदा का ही लुक लाइक लेंगे प्रेम्चुपणा जी का चाहिए तो प्रेम्चुपणा जी का लेंगे शारुक खान जी का चाहिए तो शारुक खान जी का चाहिए तो शारुक खान जी का निकिन आज का थोड़ी मेरी एक शिकायत है एंड फिरएंटी शो में जो किसी खोप भी मीमिकरी आड्चिस को उठा के गौविंदा बना देते हैं किसी तो प्रेम्चोपड बना देते हैं किसी अमिता बच्चन बना देते है यह मत करो सब दोड़ रहे है लो मुझम गां करने के लिए हाँ है आप नो आप भी थोड़ा जो देख रहे हैं जो आप देखते हैं उन्हें आप यूट्यूब के नीचे लिख सकते हैं कि यार जो असली है उनको बुला लो मंदब असली के जो निकलिये हैं और बहुत अच्छा लगा प्रेम जी आपसे बात बात बढ़ बढ़ बजा आगया यूट्य चैनल की जितने भी सस्क्राइब हैं उनको मैं तैदी से बहुत बहुत दन्यवाद करता हूँ कि आपने ये पूरा वीडियो देखा होगा और हम लोग की जो मैनत है और यहां तक जो हम लोग पहुंचे आप उसे एफिसेट करेंगे बस यही मैं कहना चाता हूँ आप लोग को मज़ा आया होगा ये वीडियो देखके तो आप लाइक करें सब्सक्राइब करें कॉमेंट्स करें शेयर करें और बहुत मज़ा आगया आपसे मिलके बड़ा बहुत दिनों के बाद मिले आप तो मैं बला चलो इंटर्यू ले लेते हैं आपको एक और आपने मेरे इंटर अटि बारवार मंटी में घंटी बजारे लिए कुल्लाओ के पच्ची मोटले बहुत होगे फुटले बटले सालामाद चाहा ये मुद्नू थाइंक्यू थाइंक्यू थाइंक्यू